नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं Suraksha Bihar News. और आज मुझे इस वीडियो बनाने का बहुत ही खास मकसद है और जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो इस वीडियो को नजरअंदाज ना करें, क्योंकि ये आपके लिए भी है और वैसे लोगों के लिए खास जो एकदम गरीब परिवार से बिलोंग करता है और उसकी कोई भी पदाधिकारी या कोई भी कर्मचारी या कोई भी सरकारी जो व्यक्ति हो वो उनकी बात नहीं सुनता है, उनके लिए खास कर करके वीडियो बनाया जा रहा है। क्योंकि आज जो एक व्यक्ति के साथ हुआ है वो देखकर, वो सुनकर मेरा भी दिल दहल गया और उस चीज को लेकर के मैं इस वीडियो के साथ आया हूं। तो सबसे पहले आप जितने भी हमारे व्यूअरशिप हैं, जितने भी हमारे चाहने वाले लोग हैं, उनसे मैं एक ही चीज कहूंगा कि सबसे पहले इस वीडियो को शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा बिहार के सभी ऐसे नागरिक के पास पहुंचाइए जो चाहते हैं कि ऐसा ना हो, गरीबों के साथ शोषण ना हो। क्योंकि ज्यादातर लोग गरीबों को एकदम पैर का मिट्टी समझ लिए, पैर का धूल समझ लिए। तो उस चीज को लेकर के मैं आज आया हूं। और सबसे बड़ी बात बता दूं कि अगर कहीं पे भी सरकारी जगह पे आप जाते हैं, अगर आपसे पैसे का डिमांड किया जाए तो कुछ नहीं करना है। अब सभी के हाथों में स्मार्ट मोबाइल जरूर होता है, उससे उस चीज को रिकॉर्ड करें और मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में या तो मैं स्क्रीन पे दे दूंगा Surakshabihar@gmail.com। अगर उस पे मेल करने आता है तो मेल करें, नहीं तो मैं नंबर बता देता हूं 7634979660। इस पे आप व्हाट्सएप करें कि मेरे साथ क्या हुआ है और उसका वीडियो बनाएं और डायरेक्ट हमारे पास शेयर करें, हम उस चीज का पर्दाफाश करेंगे। क्योंकि आज मुझे बतलाने में इतना दुख हो रहा है ना, इतना तकलीफ मैं आज देखा उस गरीब के व्यक्ति के साथ, जो व्यक्ति रिक्शा चलाता है या शायद कहीं डेरे पे हमने उसे देखा था और वो आज जब रो रहा था तो मैं क्या बतलाऊं, मुझे समझ में नहीं आया कि मैं उसे, उन्हें क्या मदद करूं कि उनका आंसू कम हो जाए, लेकिन मैं कुछ कर नहीं पाया। इसके लिए मैं माफी चाहता हूं। मेरे से जितना प्रयास हुआ वो मैं प्रयास करना चाहा, लेकिन मेरा प्रयास असफल रहा, क्योंकि मैं उतना बड़ा हस्ती नहीं हूं।
कि मैं उनका मदद करता, लेकिन जितना मेरे से होगा उतना जरूर करेंगे जितने भी बिहार के वासी हैं। और जो सबसे पहले जितने भी बिहार के गरीब वैसे महादलित परिवार के जितने भी लोग हैं, उन लोगों तक ये वीडियो जरूर पहुंचा दे, उन्हें इस वीडियो को जरूर दिखला दे। कहीं पे भी आप जाते हैं सरकारी जगह पे, अगर आपसे पैसे का डिमांड किया जा रहा है, बार बार मैं बता देता हूं कि अगर कहीं पे भी पैसे का डिमांड किया जाता है तो आप अपना मोबाइल निकालें। अगर खुलेआम रिकॉर्ड नहीं करने आता है तो जेब में, मैं बतला दूं, देखो पीछे होकर के यहां पे एक जेब होता है, यहां पे एक जेब होता है, इस जेब पे रखे और रख करके उस चीज को रिकॉर्ड करे और वो रिकॉर्ड कर करके हमारे मेल पे करे, या तो जो मैं नंबर स्क्रीन पे दिख रहा है उस नंबर पे शेयर करें। मैं उस चीज को मैं वीडियो के माध्यम से पर्दाफाश करेंगे, क्योंकि यार मैं क्या बतलाऊं। और खास कर करके अब सरकारी स्कूलों में देखने को मिल रहा है कि किसी भी चीज के लिए अगर कहीं पे भी जाते हैं, ठीक है पैसा लगता है तो उनसे डायरेक्ट बोले कि हमें बिल दे दिया जाए। अगर सरकारी जगह पे अगर पेमेंट लगता है तो अच्छी बात है, हम इसका विरोध नहीं कर रहे हैं, हम उस चीज को बतला रहे हैं कि अगर सरकारी जगह पे पैसा लग रहा है तो वो डायरेक्ट जो पैसा ले रहा है उनसे कहिए कि हमें बिल दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, पैसा लग रहा है लगने दीजिए, लेकिन हमें उस चीज को तो पता चले कि पैसा किस बात को लेकर के लग रहा है। अगर वैसे नहीं होता है, फोन पे आता है आपके पास कि हाँ इतना पैसा कर दीजिए, जैसे फोन पे बात करते हैं, फोन के माध्यम से आपके पास आता है कि हाँ इतना पैसा लेगा, तो उस चीज को रिकॉर्ड कर करके हमें शेयर करें, वही मेल करें, वही नहीं तो अगर मेल नहीं करने आ रहा तो सेम WhatsApp number पे हमें मैसेज करें, उस चीज को हम उस चीज को भी दिखलाएंगे। और जितने भी लोग देख रहे हैं उनसे मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं, इस वीडियो को इतना शेयर करिए, इतना शेयर करिए ना कि वहां तक पहुंच जाए जहां पे इसका सही मकसद हो इस वीडियो का, जैसे सभी ऐसे छोटे परिवार को मदद मिले, छोटे परिवार का जो कई लोग, अब हम क्या बतलाएं, जो छोटे लोग को एकदम समझ लेते हैं ना कि पैर की मिट्टी है, पैर के नीचे रहने वाले धूल है, तो ऐसा नहीं है। जितने भी बड़े लोग बनते हैं वो छोटे के आशीर्वाद से ही बनते हैं, लेकिन आज छोटे को कोई समझने वाला नहीं है। तो वीडियो का मकसद सिर्फ मेरा यही है, और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि जितने भी वैसे सरकारी जगह पे बेवजह पैसा लिया जा रहा है वो कम से कम बंद हो जाए। अगर बंद नहीं होगा ना तो कई वैसे हमारे बुजुर्ग दादा की तरह कई वैसे लोग रोएंगे जिनका कोई दोष नहीं होगा, वो अपना काम के लिए।
उनका काम नहीं हो पाया और वो काम के लिए तक रोने लगे। हम क्या बतलाएं, क्योंकि मैं यार, हम भी उस परिवार से बिलोंग करते हैं, छोटे परिवार के हम भी लोग थे। और जिस प्रकार से हमारे दादा जो कहीं के रहने वाले थे वो रो रहे थे ना, उस चीज को देख करके मेरा आंख नम हो गया। तो हम सभी से यही कहेंगे कि जो न्याय है, जो सही अधिकार है, उन्हें मिलना चाहिए। क्योंकि जिस प्रकार से दादा लो, रो रहे थे ना, उनका क्या कसूर था कि वो अपने काम को लिए, अपने मूल हक के लिए भी, सब लोग कहता है कि मूल हक के लिए लड़ाई लड़ना पड़ता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आंसू की लड़ाई लड़ना पड़े। अरे हम जानते हैं कलम की लड़ाई सब जगह लड़ना पड़ता है, लेकिन आंसू की लड़ाई आज पहली बार जिस प्रकार से हमने देखे ना, हमारा आंख नम हो गया एकदम, हम क्या बताएं। तो सभी लोगों से मैं बार बार रिक्वेस्ट करते हुए आ रहा हूं कि कम से कम इस वीडियो को आप एक ही शेयर कर दीजिए ना। आप फेसबुक पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो फेसबुक पेज पे ही अपने पेज पे शेयर कर दीजिए। अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो यूट्यूब पे शेयर मार दीजिए, ग्रुप में शेयर मार दीजिए, ताकि पूरे बिहार में एक गूंज उठे वीडियो कि कहीं पे भी सरकारी जगह पे बेवजह पैसा ना लगे। अगर पैसा ले रहा है कोई भी ऐसे लोग जो सरकारी जगह से बिलोंग करता है तो उनसे रसीद मांगिए, उनसे बिल मांगिए, उनसे पेमेंट स्लिप मांगिए। अगर नहीं मिलता है तो आप वीडियो बना करके हमारे मेल पे या हमारे WhatsApp number पे शेयर करें, ताकि जिस प्रकार से बाबा रो रहे थे कोई भी ऐसे गरीब परिवार के लोग ना रोए ना बिलखे। मैं इसी चीज को लेकर के आज आया हूं। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो आप लोग भी कमेंट बॉक्स में जरूर बतलाएं, क्योंकि मेरा मकसद सिर्फ यही है कि जो सच्चाई हो उसकी विजय हो और जो गलत है उसका तो पराजित होना निश्चित है। तो बने रहें हमारे साथ, ऐसे ही मिलेंगे अगले अपडेट के साथ। तो भाई लोग इस वीडियो को एक बार आप शेयर कर दीजिए अगर अच्छा लगा हो तो, क्योंकि हमने देखा है आज उस चीज को आप भी समझिए। तो मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, धन्यवाद।